नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड मंथली करंट अफेयर्स के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम नवंबर 2022 के उत्तराखण्ड करंट अफेयर के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमने एक करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड की है 2019 से लेकर के 2022 तक की। चार सालों के करंट अफेयर का एक कंपाइलेशन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन इसमें डिस्कस किए गए हैं। 2022 मिड नवंबर तक का अपडेटेड करंट अफेयर इसमें है, तो इसको आप जरूर देखें। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी इसका लिंक आपको मिल जाएगा। ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद इसको आप जरूर देखें। तो शुरुआत करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में उत्तराखंड के किस खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो 2022 के राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा हो चुकी है और 2022 में 25 लोगों को पूरे भारत में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इसमें एक उत्तराखंड के भी खिलाड़ी हैं जिनका नाम है लक्ष्य सेन। ऑप्शन नंबर 20 का सही जवाब है। इनको 2022 का अर्जुन पुरस्कार दिया जाएगा। लक्ष्य सेन, देखिए इनसे बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन आपके बनेंगे आने वाले एग्जाम्स में। लक्ष्य सेन कहाँ के हैं, किस जिले से संबंधित है? अल्मोड़ा जनपद से संबंधित है। लक्ष्य सेन ने देखिए जर्मन ओपन जीता था और इंडिया ओपन पुरुष एकल का खिताब इन्होंने जीता था 2022 में। इसके बाद देखिए कॉमनवेल्थ गेम्स में 2022 में स्वर्ण पदक जीता था इन्होंने, ठीक है, और इनको जो है इस बार अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में देखिए छह कैटेगरी में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिए जाते हैं, जिसमें एक अर्जुन पुरस्कार भी है। सबसे बड़ा कौन सा पुरस्कार होता है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, ठीक है। उसी के साथ अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, ये पुरस्कार भी दिए जाते हैं। तो 25 लोगों को दिया गया है, उनमें एक उत्तराखंड के हैं लक्ष्य सेन। किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन खेल से संबंधित है। इसके बाद देखिए अगर बात करें 2021 की, तो 2021 में उत्तराखंड के किस खिलाड़ी को दिया गया था? 2021 में दिया गया था वंदना कटारिया को। वंदना कटारिया हॉकी की प्लेयर है, हरिद्वार जनपद की है, और लक्ष्य सेन जो है बैडमिंटन के प्लेयर हैं, अल्मोड़ा जनपद के हैं, ठीक है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। अगर एग्जाम में 2021 का पूछे तो आप आंसर करोगे वंदना कटारिया, अगर एग्जाम में 2022 का पूछे तो आप आंसर करोगे लक्ष्य सेन। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है, पशु चिकित्सा के लिए मोबाइल एम्बुलेंस सेवा करने वाला उत्तराखंड कौन सा राज्य बना है देश का? तो इसका सही जवाब है पशु चिकित्सा के लिए मोबाइल एम्बुलेंस सेवा शुरू करने वाला उत्तराखंड तीसरा राज्य बना है देश का। इससे पहले दो राज्य कौन-कौन से हैं? तो पहला राज्य है कर्नाटक, दूसरा है मेघालय, अब तीसरा राज्य बना है उत्तराखंड। 60 मोबाइल एम्बुलेंस जो है यहाँ पर शुरू की है उत्तराखंड सरकार ने। किसके लिए? पशु चिकित्सा के लिए। जैसे 108 सेवा थी ना, 108 सेवा के तहत जो एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई थी, उसी प्रकार की ये सेवा है। जैसे 108 सेवा में एक नंबर था 108, जिसमें आप कॉल करते थे, जिसके माध्यम से जो है 108 एम्बुलेंस जो है आपके घर पर आती थी। तो उसी प्रकार का देखिए यहाँ पर भी एक टोल फ्री नंबर जारी किया गया है 1962। तो इसका नंबर है 1962, ये आपको याद रखना है। 16 नवंबर को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा मोबाइल एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई है पशु चिकित्सा के लिए। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है, वर्ष 2022 में उत्तराखंड की किस महिला को फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। 2021 का फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2022 में राष्ट्रपति के द्वारा दिया गया है और ये अवार्ड दिया गया है option number D Shashikala Pandey को। लेकिन यहाँ पर देखिए आपको याद रखना है कि दो लोगों को अवार्ड मिला है 2021 के लिए, एक तो है शशिकला पांडे, ठीक है, और दूसरी है गंगा जोशी। इन दोनों को जो है फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है 2022 में। देखिए फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड दिया जाता है जो नर्स होती हैं उनको उनके फील्ड में विशेष योगदान के लिए पुरस्कार दिया जाता है हर साल। 2022 में 2021 के लिए दिया गया है शशिकला पांडे और गंगा जोशी को। अगर बात करें 2020 के लिए किसको मिला था तो मरणोपरांत मिला था कमला थापा को, देहरादून की कमला थापा को, ठीक है, 2020 का। वहीं 2019 की बात करें तो 2019 का मिला था सुनीता रावत को। तो ये देखिए सभी क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। 2021 का किसे मिला? शशिकला पांडे और गंगा जोशी को। 2020 का किसे मिला? कमला थापा को। 2019 का किसे मिला? सुनीता रावत को। ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे वर्ष 2022 में उत्तराखंड गौरव रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? 9 नवंबर 2022 को उत्तराखंड गौरव रत्न पुरस्कार प्रदान किए गए। हर साल 9 नवंबर को यानी कि राज्य स्थापना दिवस के दिन ये पुरस्कार दिए जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है उपयुक्त सभी। टोटल 5 लोगों को पुरस्कार दिया गया है। 5 लोग कौन कौन से हैं? एनएसए अजीत डोभाल, भारत के पहले सीडीएस बिपिन रावत, प्रसून जोशी जो कि सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, इसके बाद देखिए गिरीश तिवारी गिरदा और वीरेंद्र डंगवाल। इन पांचों को जो है उत्तराखंड गौरव रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वर्ष 2022 में। ये आपको याद रखना है। अच्छा, कमेंट बॉक्स में बताइए, पहले हमने आपको बता रखा है कि 2021 में कितने लोगों को दिया गया है, कौन कौन से वो लोग हैं, ठीक है। 5 लोगों को दिया गया था, ये मैं आपको बता देता हूँ 2021 में भी, और किसे किसे दिया गया था अगर आपको याद है तो कमेंट सेक्शन में उनका नाम यहाँ पर आपको लिखना है, ठीक है। तो इस पुरस्कार का नाम है उत्तराखंड गौरव रत्न पुरस्कार। 9 नवंबर को यानी कि राज्य स्थापना दिवस के दिन जो है हर साल ये पुरस्कार दिए जाते हैं। नेक्स्ट है, उत्तराखंड सरकार द्वारा लखपति दीदी योजना का शुभारंभ कब किया गया? तो पिछली करंट अफेयर की वीडियो में अक्टूबर मंथ वाले में हमने आपको बताया था कि उत्तराखंड सरकार एक ऐसी योजना जो है शुरू करने जा रही है नवंबर मंथ में। तो इसका सही जवाब है 4 नवंबर 2022 को ये योजना शुरू की गई है, जिसका नाम है लखपति दीदी योजना, ठीक है। इस योजना के तहत देखिए टारगेट रखा गया है 2025 तक का कि 1,25,000 महिलाओं को, महिलाओं से संबंधित योजना है, लखपति बनाया जाएगा। अगर कोई दीदी महिला जो है इस वीडियो को देख रही है तो जल्दी आप लखपति बनने वाली हैं। ये उत्तराखंड सरकार की योजना है और डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है 4 नवंबर 2022। और देखिए इसके साथ ही ऋण, तकनीकी मार्गदर्शन, प्रशिक्षण, उत्पादों के विवरण की सुविधा भी इसमें उपलब्ध कराई जाएगी। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट है, सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में वॉक रेस में नेशनल रिकॉर्ड तोड़कर किसने गोल्ड मेडल जीता? तो इस प्रश्न का सही जवाब है option number B Mansi Negi. देखिए और भी गोल्ड मेडल आए हैं उत्तराखंड के लिए, लेकिन आपके लिए ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर मानसी नेगी ने नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया है वॉक रेस में, ठीक है, जो पैदल दौड़ चाल होती है उसमें नेशनल रिकॉर्ड तोड़ा है और ये जो है 10 किलोमीटर की वॉक रेस थी। और किस टूर्नामेंट में तोड़ा है? सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है किसने तोड़ा है, मानसी नेगी ने। अगला प्रश्न है, हाल ही में राज्य के कितने व्यक्तियों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इस प्रश्न का सही जवाब है उत्तराखंड के चार व्यक्तियों को पुरस्कार दिया गया है। अच्छा, इस पुरस्कार का नाम आपने इस साल पहले भी सुना होगा। देखिए ये जो पुरस्कार है 2018 से लेकर के 2021 तक के हाल ही में ही दिए गए हैं, ठीक है। 2018 के संगीत नाटक पुरस्कार की बात करें तो ये पुरस्कार पहले दिए जा चुके हैं। कब दिए गए थे? अप्रैल मंथ में दिए गए थे, जिसमें हमने आपको बताया था नरेंद्र सिंह नेगी और दीवान सिंह बजेली को पुरस्कार दिया गया था 2018 के लिए। लेकिन 2019, 2020 और 2021 के लिए जो है इस नवंबर मंथ में दिए जा रहे हैं, 2019, 2020 और 2021 के लिए। अभी पुरस्कार पहले क्यों नहीं दिए गए? आपको पता है कोविड पीरियड था, उस टाइम कोई ऐसी अवार्ड सेरेमनी हो नहीं सकती थी, तो इस कारण से जो सारे पुरस्कार हैं ये अभी दिए जा रहे हैं पिछले कई वर्षों के, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि 2022 में इन चारों को दिया गया है हाल ही में ही नवंबर मंथ में, और ये किस ईयर के लिए दिया गया है? 2021 के लिए इनको दिया गया है। अब चार व्यक्ति कौन कौन से हैं जिनको पुरस्कार दिया गया है? तो पहले देखिए हैं भैरव दत्त तिवारी, इनको फोक म्यूजिक और डांस के लिए जो है ये पुरस्कार दिया गया है। दूसरे हैं जगदीश ढोंडियाल, इनको फोक म्यूजिक एंड डांस के फील्ड में दिया गया है। तीसरे हैं जुगल किशोर पेटसाली, ठीक है, इनको जो है folk music and overall contribution scholarship in performing arts इसके लिए दिया गया है। और चौथे हैं नारायण सिंह, इनको भी फोक म्यूजिक में ये पुरस्कार दिया गया है। पुरस्कार का नाम है संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, 2021 के लिए दिया गया है, ये आपको रखना है। और 2018 के लिए किसको दिया गया था? 2018 के लिए ये दिया गया था अप्रैल 2022 में दीवान सिंह बजेली और नरेंद्र सिंह नेगी को, ये आपको याद रखना है। और इसी अकादमी के द्वारा एक और पुरस्कार दिया गया है जो उत्तराखंड के व्यक्ति हैं उनको दिया गया है। इसमें इंक्लूड करना हम थोड़ा भूल गए थे उसको, अभी याद आ रहा है मेरे को कि वो जो पुरस्कार दिया गया है वो पुरस्कार है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार। इस पुरस्कार का नाम है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार। ये दिया गया है कैलाश कुमार को, ये पिथौरागढ़ के हैं कैलाश कुमार, डायरेक्शन के फील्ड में इनको जो है ये पुरस्कार मिला है, ठीक है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार, ये भी आपको याद रखना है। अगला है, भारत का पहला एस्ट्रो पार्क साइंस सिटी कहाँ विकसित किया जाएगा? तो हाल ही में देखिए सरकार ने घोषणा की है कि भारत का पहला एस्ट्रो पार्क साइंस सिटी विकसित किया जाएगा हल्द्वानी में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। हल्द्वानी के तीन पानी में जो है, जहाँ पर उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी है, उस एरिया में पंद्रह एकड़ की ज़मीन में ये जो है एस्ट्रो पार्क बनाया जाएगा। अब इस पार्क को बनाने का उद्देश्य क्या है, तो अंतरिक्ष विज्ञान के अध्ययन के लिए और जो है पर्यटन के लिए इस पार्क को बनाया जा रहा है। ये एस्ट्रो कम साइंस पार्क है, ठीक है। एस्ट्रो पार्क के साथ जो है साइंस पार्क भी है, ये हल्द्वानी में विकसित किया जा रहा है। अच्छा, कुछ रिवीजन आपका कर लेते हैं एक बार फिर से। तो देखिए, भारत का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ बनाया गया था? ये बनाया गया था हल्द्वानी में, ठीक है। पॉलिनेटर पार्क कहाँ बनाया गया था? ये बनाया गया था हल्द्वानी में। एरोमेटिक गार्डन कहाँ बनाया गया था? ये बनाया गया था लाल कुआं हल्द्वानी में, ठीक है। इसके बाद देखिए, भारत का पहला मॉस गार्डन, ये भी नैनीताल जनपद में बना था, खुरपाताल में। और भारत का पहला astro park cum science city कहाँ पर बनेगी? ये भी हल्द्वानी में। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, रस्किन बॉन्ड द्वारा लॉन्च एक पुस्तक है Nalanda until we meet again के लेखक कौन है? तो रस्किन बॉन्ड जो है फेमस राइटर है, इन्होंने जो है इसको लॉन्च किया है, लेकिन इसके लेखक हैं Gautam Bora. Option number C इसका सही जवाब है। गौतम बोरा द्वारा लिखी पुस्तक है Nalanda until we meet again, ठीक है। इस पुस्तक का नाम है Nalanda until we meet again, Gaurav Bora द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है, जिसका विमोचन जो है हाल ही में रस्किन बॉन्ड ने किया है। नेक्स्ट है, जौलजीबी मेले का आयोजन पिथौरागढ़ जनपद के गोरी और काली नदी के संगम पर कब होता है? तो देखिए, हर साल जौलजीबी मेला एक फिक्स डेट होती है, उस दिन लगता है, और वो डेट है चौदह नवंबर। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही जवाब है। जौलजीबी मेला कहाँ लगता है? ये पिथौरागढ़ जनपद में लगता है। किस नदी के संगम पर लगता है? तो काली और गोरी नदी के संगम पर ये लगता है। अब देखिए, इस मेले की शुरुआत होती है 1914 से, ठीक है, 1914 से इसकी शुरुआत होती है और हर साल 14 नवंबर को ये मेला लगता है। बाय the way, 14 नवंबर को एक और मेला लगता है, गौचर मेला, ठीक है, चमोली में, ये 14 नवंबर को ये भी मेला लगता है। और ये जो जौलजीबी मेला है, ये जो है व्यापारिक मेला है एक प्रकार का, ठीक है। यह मेला भोटिया व्यापार से संबंधित है। इस मेले में पहले घोड़ों का व्यापार होता था, ठीक है, व्यापारिक मेला है जौलजीबी मेला। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तराखंड हाईकोर्ट ने निम्न में से किस झील के सौंदर्यीकरण और पुनर्जीवीकरण से संबंधित निर्माण कार्यों पर रोक लगा दी है? तो देखिए, उत्तराखंड हाईकोर्ट ने सूखाताल, सूखाताल के सौंदर्यीकरण और पुनर्जीवीकरण के निर्माण कार्यों पर हाल ही में रोक लगा दी। देखिए, सूखाताल जो है इसमें पानी जो भरता है वो वर्षा के कारण भरता है और ये रिचार्ज भी करती है नैनी झील को, यानी कि जो नैनीताल लेक है उसको भी रिचार्ज करने का काम करती है। तो यहाँ पर अगर कंस्ट्रक्शन का कार्य होगा तो इससे जो है इस पर इम्पैक्ट पड़ेगा, तो इसीलिए जो है हाईकोर्ट ने यहाँ पर निर्माण कार्यों पर रोक लगा दी है। इस झील का नाम है सूखाताल झील। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण में उत्तराखंड का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो हाल ही में जारी स्वच्छ सर्वेक्षण में एक लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में उत्तराखंड का सबसे स्वच्छ शहर है ऑप्शन नंबर ए देहरादून शहर, ठीक है। अगर पूरे भारत की बात करें तो तीन सौ बयासी शहरों में से इसका रैंक है सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन रैंक पर है ये देहरादून, लेकिन उत्तराखंड का जो है सबसे स्वच्छ शहर है। इंडिया का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? वो है इंदौर, ठीक है, लगातार छठी बार ये बना है स्वच्छ शहर। इसके बाद देखिए, टॉप हंड्रेड की बात करें तो टॉप हंड्रेड में एक ही शहर है उत्तराखंड का, देहरादून, ठीक है। ये लिस्ट है यहाँ पर बड़े शहरों की रैंकिंग में तीन सौ बयासी शहर है यहाँ पर। और देखिए देहरादून का अगर रिकॉर्ड देखें तो पिछले साल 82 नंबर पर था, अभी है 69 नंबर पर। इसके बाद देखिए रुड़की की बात करें तो पिछले साल 100 पर था, अभी 134 पर है। तो टॉप 100 में एक ही है देहरादून, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और सबसे बेस्ट गंगा टाउन कौन सा है, तो हरिद्वार जो है पूरे देश में सबसे बेस्ट गंगा टाउन है, ये भी आपको याद रखना है। एक और क्वेश्चन आपको याद रखना है, जिस स्टेट में 100 से कम शहर हैं, ठीक है, उस लिस्ट में जो है उत्तराखंड तीसरे नंबर पर है। 100 से कम शहरों वाले स्टेट की लिस्ट में जो है उत्तराखंड तीसरे नंबर पर है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है उत्तराखंड बाल संरक्षण आयोग एवं इंडिया इनोवेशन की ओर से आयोजित बाल विधानसभा में किसे मुख्यमंत्री चुना गया? तो देखिए हाल ही में बाल मुख्यमंत्री यहाँ पर चुने गए हैं। पूरा का पूरा जो है बाल विधानमंडल का गठन किया गया है उत्तराखंड बाल संरक्षण आयोग द्वारा। तो ये चुना गया है रोहित परिहार को, बागेश्वर जनपद के रोहित परिहार, इनको जो है बाल मुख्यमंत्री चुना गया है। वहीं श्याम पाठक की बात करें तो इनको विधानसभा अध्यक्ष चुना गया है। और 2023 में जो है गैरसैंण भराड़ी शहर में इनका एक विधानसभा सत्र भी होगा, बाल विधानसभा सत्र, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और वहीं एक 2021 का करंट अफेयर आपको याद होगा, 2021 में एक दिन के लिए मुख्यमंत्री किसको बनाया गया था, सृष्टि गोस्वामी को। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 में भोटिया जनजाति की लोक कथा पर आधारित किस फिल्म को दिखाया गया है? तिरपनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव ये हो रहा है बाय the way Goa में, ठीक है। कहाँ हो रहा है? गोवा में। ये करंट अफेयर का भी क्वेश्चन है, ये भी आपको याद रखना है। इसमें देखिए उत्तराखंड की एक शॉर्ट फिल्म है भोटिया जनजाति पर आधारित, इसको यहाँ पर दिखाया गया है। इसका नाम है पाताल ती। पहले भी हमने इसके बारे में बात किया था, बुसान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इसको नॉमिनेट किया गया था, मैक्सिकन फिल्म फेस्टिवल में इसको नॉमिनेट किया गया था। तो ये काफ़ी चर्चा में अभी एग्जाम में आपसे बन सकता है। पाताल ती, इसका मतलब है होली वाटर, ठीक है। ती का मतलब यहाँ पर टी नहीं है, चाय से मतलब नहीं है, ती का मतलब यहाँ पर पानी से है, ठीक है। भोटिया जनजाति में इस ती का मतलब होता है पानी। तो पाताल ती जो है इसका मतलब है होली वाटर। ये एक फिल्म है, लघु फिल्म है, यानी कि शॉर्ट फिल्म है 24 मिनट की, और इसको जो है अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 जो गोवा में हो रहा है वहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हाल ही में यहाँ पर है गंगा, ठीक है। गंगा उत्सव नदी महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो गंगा नदी महोत्सव 2022 का आयोजन होता है नई दिल्ली में, और इस महोत्सव को आयोजित किया गया है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा 4 नवंबर 2022 को। अब इस क्वेश्चन को इसलिए यहाँ पर इंक्लूड किया है, इससे रिलेटेड आपका एक स्टैटिक जीके क्वेश्चन है, वो है 4 नवंबर 2008। ये डेट आपको याद होगी, 4 नवंबर 2008 को जो है गंगा को राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया था। तो गंगा को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया था? 4 नवंबर 2008, और 4 नवंबर 2022 को ही ये महोत्सव हुआ है नई दिल्ली में। तो ये करंट अफेयर के क्वेश्चन थे नवंबर मंथ के। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और देखिए जो 4 साल का करंट अफेयर है 2019 से 2022 नवंबर मिड तक का, तो उसको आप ज़रूर देखें, उसमें से आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनेंगे। और दिसंबर मंथ की करंट अफेयर की वीडियो आपको अगले मंथ में मिलेगी, ठीक है। तो ये है इस वीडियो को end. Thanks for watching and God bless you all.